वेल्कम तू सिलेक्शन आएक्यू आज है ट्वेंटेंथ ओफ अगस्त और करेंगे दा हिंदू वोकाबलरी विद हिंदी मिनिंग इंपोर्टेंट फॉर अल कॉंपॉर्टेटिव एक्जाम्स बैंक एससे छेशल सेजेल और स्टेट लेवल एक्जाम्स के लिए स्कूरू जब खो जाता है तो उसकी स्कूरूटनी की जाती है चान भीन की जाती है यह स्कूरू खो गया है तो स्कूरू इज इक्वल टू स्कूरूटनी सियाद कर सकते है स्कूरूटनी में छान भीन सेकेंड है कॉर्पस और यह एक नाउन है और इसका मिनिंग होता है या collection of written और spoken material में संग्रह करना सिनोनी मोहता है collection compilation और इंटॉनिम होता है पार्ट या पीस इसे याद कर सकते हैं क्रॉप से इक्वल टू कॉर्पस से मिन्स क्रॉप्स को संग्र किया जाता है जो अनाज होते हैं उन्हें संग्र किया जाता है तो क्रॉप्स इस इक्वल टू कॉर्पस से याद कर सकते हैं कॉर्पस मिन्स संग्र करना होता है सिस्ता मिनिंग होता है स्टेट inac एंड इन डीटेल असपस्ट होता है यह इंदी मिनिंग शिनोनीम होता है एक्लियर डाइरेक्ट और प्लेन एंटोनीम होता है वेग और इसको याद कर सकते है explanation is equal to explicit से means यह explanation explicit है यह वर्नन जो किया गया explanation means वर्नन करना explanation जो है वो explicit है असपस्ट है इस तरह से जो explanation किया गया है वो असपस्ट है समझ में आ रहा है तो explanation is equal to explicit से याद कर सकते है explicit means aspast fourth नमर पर है uncapped और यह एक वर्ब है और इसका meaning होता है remove limit और restriction means खुल जाना uncapped means खुल जाना synonym होता है open decapsulate और इंट्रोनीम होता है imprint और stamp इसे याद कर सकते है bottle plus cap is equal to uncapped means bottle की जो cap है जो ढखकन है वो खुल चुकी है तो इस तरीके से याद कर सकते है cap is equal to uncapped से ढखकन खुल चुका है uncapped means खुल जाना सो हमारा next वो कहाँ है nexus और यह एक noun है और इसका meaning होता है series of connections linking two or more things means बंधन synonym होता है network chain और string एंट्रोनीम होता तो नेक्सस से याद कर सकते हैं nexus means बंधन शिक्स नंबर वो कहाँ है प्रोब और इसका meaning होता है thorough investigation into a crime means जांच करना शिनोनीम होता है investigation inquiry और इंट्रोनीम होता है glimpse और absurd और इसको याद कर सकते है problem is equal to probe से means जब भी कोई problem होती है जब भी कोई समस्या होती है तो उसकी जांच की जाती है तो problem is equal to probe से याद कर सकते हैं probe means जांच करना यहाँ पे coronavirus से पूछा जाता है कि तुमने इतने लोगों को क्यों मारा इतनी problem क्यों फैलाया coronavirus से यहाँ पे probe किया जा रहा है क्योंकि coronavirus आज की दुनिया में एक बहुत बड़ी समस्या एक बहुत बड़ी problem है तो problem is equal to probe से याद किया सकता है problem is equal to probe probe means जांच करना seventh नमर पे है protagonist और यह एक noun है और इसका meaning होता है advocate of a particular cause or idea means तरफदारी करना इसे याद कर सकते हैं protesters is equal to protagonist से मिस सुसांत सिंग राजपुत की death mystery को सुल जाने के लिए protesters protagonist हो रहे हैं तरफदारी कर रहे हैं सुसांत सिंग राजपुत की और साथ में बिहार पुलिस की और वो मांग करें से बी आई जाट Saket to see Répma की तरफदारी कर रहे हैं प्रोटेगोकौne कैस्ट तो प्रोटेश्टर विए क churchesisch इवार्टेगोंफी से आत कर सकते हैं तो question is equal to quest, question की खोज की जाती है, जब भी कोई सवाल सामने आता है, तो उसके जवाब को खोजा जाता है, तो question is equal to quest, से यसे याद कर सकते हैं, तो हमरा next वो के बहें, नाइन्थ नमबर स्वे, और यह एक वर्ब है, और इसका मिनिंग होता है, control और influence of a person, means प्रभाव, सिनोनिम होता है, influence, affect और bias, एन्टोनिम होता, inability, inefficiency, और इसे याद कर सकते हैं, ट्रंप प्लस स्वेम इस इकवल टू, स्वे से स्वे में स्वेम का भाव आ रहा है, वर्ड आ रहा है, तो ट्रंप जो हैं, जो अमेरिका के राष्ट्र पती है, और वो पुरी दुनिया पर अपना प्रभाव समझते हैं, स्वेम का प्रभाव समझते हैं, तो स्वेम इस इक disbelief और disregard इसे याद कर सकते हैं दिमाग माइंड इज इक्वल टू दिमाग मिंस माइंड मिंस दिमाग होता है दिमाग इज इक्वल टू डिम्ड से मिंस हम अपने दिमाग से ही विचार करते हैं दिम्ड में दिमाग का भाव आ रहा है और साथ में माइंड का भी भाव आ रहा है तो दिमाग is equal to dimmed से याद कर सकते हैं दिमाग से ही हम विचार करते हैं तो dimmed means विचार करना तो ये वो कैब्स थे आज के दहिंदू से 20 अगस्त के दहिंदू से इन एक बार एपीट कर लेते हैं फर्स्ट था scrutiny और ये एक noun था और इसका meaning था चानविन और इसे याद कर सकते हैं screw is equal to scrutiny से means screw जब खो जाता है तो उसकी scrutiny की जाती है चानविन की जाती है second number पे था corpus और इसका meaning होता है संग्रा crops is equal to corpus से means crops को संग्रा किया जाता है उन्हें इकठा किया जाता है तो crops is equal to corpus crops means अनाच और हमारा third वो केप था explicit और इसका meaning था asbest इसे याद कर सकते हैं explanation is equal to explicit से means ये explanation पूरी तरह से explicit है asbest है fourth number पे uncapped और इसे हमने याद किया था bottle plus cap is equal to uncapped से means bottle का जो cap है उसे uncapped कर दिया कि या खोल दिया गया fifth number था nexus और इसको हमने याद किया और इसको हमने याद किया था प्रोटेश्टर इसको हमने याद किया था कि जाच कर रहे हैं मांग कर रहे हैं से भी याई की तरफदारी कर रहे हैं तो protesters is equal to protagonist से हमने याद किया था protagonist means तरफदारी करना next 10 quest और इसे हमने याद किया था question is equal to quest say means quest से ही question बनाएं और question का answer ढूनने के लिए हर कोई खोजता है question का answer to quest means खोजना 9 नमर पे स्वे और इसे हमने याद किया था Trump plus soyam is equal to sway से means Trump पुरी दुनिया पर स्वेयम का अदिकार समझते हैं तो स्वेयम is equal to sway, sway means प्रभाव तेंथ नमर पे dimmed और इसे हमने याद किया था mind, dhimag is equal to dimmed से dimmed में dimag और mind दोनों का बाव आ रहा है तो दिमाग से हम लोग विचार करते हैं तो mind is equal to dimmed या दिमाग is equal to dimmed से याद कर सकते हैं dimmed means विचार करना तो यह वो कैब थे 20 अगस्त के 10 Hindu editorial से तो याद हो गया होगा please support selection IQ for quality content like share and subscribe and thank you thank you for watching